नमस्कार, मैं रौनक शुक्ला, PrimeNews24 में आपका स्वागत है। खबर उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले से है। प्राइम जहां PrimeNews24 की खबर का असर दिखा। सोमवार को कडरू सिंहा के पैदामी पुरवा में हुए विस्फोट की सच्चाई परखने के लिए घटनास्थल पर पहुंची फॉरेंसिक जांच टीम, जबकि पुलिस घटना को सिलेंडर द्वारा विस्फोट होने का दावा कर रही थी, जबकि PrimeNews24 ने घटना को विस्फोटक पदार्थ द्वारा विस्फोटक होने का प्रमुखता से दिखाया गया था। जनपद गोंडा के परसुर परसपुर थाना क्षेत्र के कडरू सिंहा के पैदामी पुरवा में सोमवार को हुए अचानक तेज धमाके के साथ विस्फोट में एक महिला की मौके पर मौत हो गई थी तथा जिला अस्पताल गोंडा में इलाज के दौरान एक पाँच वर्षीय लड़की की भी मौत हो गई थी। परिवार के दो सदस्यों की मौत के मामले में गांव में मातम छा गया। विस्फोट की वजह से छत समेत पूरा मकान ढह गया। इस घटना को पुलिस ने गैस सिलेंडर से विस्फोट होने का दावा किया। वहीं आसपास के लोग इस विस्फोट को विस्फोटक पदार्थ के द्वारा मान रहे थे। मंगलवार को पहुंची फॉरेंसिक टीम ने घटनास्थल की बारीकी से जांच पड़ताल किया, जिसके जांच में मामला भिन्न रहा। पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से क्षतिग्रस्त मकान का मलबा हटवाया और फॉरेंसिक टीम ने मलबा के अवशेषों के नमूने को लेकर फोटोग्राफ किया। विस्फोट की वजह जानने के लिए पुलिस टीम ने काफी मशक्कत की। घटनास्थल पर रसोई गैस सिलेंडर, रेगुलेटर, चूल्हा, पाइप का कोई अवशेष नहीं मिला। रेगुलेटर पाइप सब वहीं सही सलामत देख सब आश्चर्यचकित रह गए। गांव में सन्नाटा पसर गया तथा दबी जुबान से ग्रामीणों की चर्चा से विस्फोट की घटना संदिग्ध बनी रही। हालांकि फॉरेंसिक जांच टीम ने रिपोर्ट आने के बाद ही घटना की असली वजह स्पष्ट हो पाएगी, यह कहा है। बताया जा रहा है कि पैदा में पुरवा में सोमवार की दोपहर को अचानक तेज धमाके के साथ बरसाती के घर में विस्फोट हो गया था, जिसके तेज धमाके से पक्का मकान गिर गया था, जिसकी चपेट में आकर मां बेटी की मौत हो गई थी। उनकी दो बेटियां समेत पांच अन्य घायल हो गए थे। मंगलवार को फॉरेंसिक टीम ने वीरेंद्र कुमार ने घटनास्थल पर पहुंचकर हर पहलू को बारीकी से जांच किया तथा घटनास्थल पर बिखरे मलबा व अवशेषों के नमूने लिए। इस दौरान परसपुर थाना के प्रभारी निरीक्षक रामअवतार सिंह यादव पुलिस बल समेत घटनास्थल पर जांच पड़ताल में जुटे रहे। Prime News 24 Madhyanchal bureau Amresh Prajapati के साथ ब्यूरो चीफ गोंडा और प्रदीप कुमार की एक खास रिपोर्ट।